तद्विधिं प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिनः तत्त्वदर्शिनः। उस ज्ञान को गुरु के समीप जाकर साष्टांग प्रणिपात करके प्रश्न तथा सेवा करके जानो। ये तत्वदर्शी ज्ञानी पुरुष तुम्हें ज्ञान के उपदेश करेंगे। तीन तरह के लोग होते हैं इस संसार में। एक तो वह जो सिर्फ ऐसे ही प्रश्न पूछ लेते हैं, कौतूहल, क्यूरियोसिटी होती है, क्यूरियस होते हैं, जैसे बच्चे, ज़्यादातर लोग बाल बुद्धि के होते हैं, तो पूछते हैं कि सितारे क्यों चमकते हैं, कि फूल क्यों खिलते हैं, गुलाब का रंग लाल क्यों है, कमल का रंग गुलाबी क्यों है। ऐसे ही बच्चों वाले प्रश्न चलते फिरते पूछते रहते हैं। ब्रह्म जिज्ञासा की बातें भी ऐसे ही पूछ लेते हैं कि बस पूछना है, उन्हें उत्तर से मतलब नहीं, बस पूछने से मतलब है। एक अंदर जैसे खुजली होती है, खुजलाहट, बस उसको कंप्लीट करना है। तो जैसे पहले बुक्स आती थी टेल मी वाई, बच्चों की बुक्स आती थी, तो बिल्कुल ऐसे ही यह पूछते रहते हैं और प्रश्न के उत्तर मिल जाए तो ठीक, नहीं भी मिले तो भी ठीक। जैसे बच्चा बाप से पूछता जाएगा रास्ते में, बाप बता दे तो भी ठीक, नहीं बताता तो बच्चा प्रश्न भी भूल जाता है। दूसरे तरह के लोग होते हैं जो जिज्ञासु होते हैं, वो मेहनत करते हैं अपने उस प्रश्न का उत्तर ढूंढने के लिए, इंटेलेक्चुअल्स होते हैं। एक चीज़ स्थिर होकर बैठ गई, गहराई में चली गई, अब तो पता ही करना है, परंतु उस चीज़ से रूपांतरण नहीं चाहिए, कोई बदलावट नहीं चाहिए, बस उसकी खोज ज़रूर करनी है। जैसे वैज्ञानिक करते हैं, खोज करते हैं, कुछ पता करते हैं, परंतु उस खोज से उनकी ज़िंदगी में कोई रूपांतरण होगा यह नहीं। तीसरी कैटेगरी होती है मुमुक्षु की, जिनके प्राणों पर बात आ जाती है, जिंदगी मौत का सवाल जो बना लेते हैं कि यह प्रश्न का उत्तर चाहिए, इसके लिए कहीं भी भटकना पड़े, किसी दर पे जाना पड़े, मुझे इसका उत्तर चाहिए, क्योंकि मेरे प्राण बेचैन है, आत्मा बेचैन है, मुझे अपने भीतर जाना है, भीतर जाने का द्वार ढूंढना है। कौन सा द्वार? वो मुमुक्षु कहलाते हैं। ऐसे व्यक्ति जब गुरु के सम्मुख जाते हैं तो दंडवत प्रणाम करके गुरुदेव से हाथ जोड़कर वह बड़े ही भावना से गुरु से प्रश्न पूछते हैं। तो ऐसा व्यक्ति जो भावना से प्रश्न पूछता है वो सही प्रश्न पूछता है।
वो ऐसे ही प्रश्न नहीं पूछ लेगा कि आसमान नीला क्यों है और वापस कैसे यह चीज़ हो सकती है। जनरल कोई क्वेश्चन नहीं पूछता, तो जीवन और मृत्यु के प्रश्न पूछता है, क्योंकि उसके प्राणों पर बात है इतनी गहराई से और बड़े ही आदर भाव से गुरु को आदर देखकर प्रश्न पूछेगा। लोग गुरुओं के पास भी जाते हैं तो दुनिया की चीज़ें मांगने के लिए कि मेरे बेटे की नौकरी लग जाए, मेरी बेटी की शादी हो जाए, बस यही चाहिए उन्हें। वो कभी भी परमात्मा की, ईश्वर की बातें नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि मुमुक्षु नहीं। जो मुमुक्षु है वह आदर के साथ दंडवत प्रणाम करके सदगुरु से प्रश्न पूछता है और वो सदगुरु उन्हें ज्ञान का उपदेश देते हैं। तो शिष्य कैसा जो सीखने को तैयार, जो अहंकारी नहीं, विनम्र भाव से पूछता है, दंडवत प्रणाम करता है। जैसे किसी नदी के पास आप खड़े हों तो नदी के सामने झुकना तो पड़ेगा, अंजलि भरेंगे तभी तो जल आएगा, नहीं तो जल नहीं आता। ऐसे ही ज्ञान की नदी जिनके अंदर बहती है उनके सम्मुख तो झुकना पड़ेगा, अपने अहंकार को विलीन करना पड़ेगा, तभी परमात्मा की प्राप्ति होती है। तो शिष्य वह जो सीखने को तैयार, जिसने अपने आप को गलाया। दंडवत प्रणाम कौन नहीं करते जिनके अंदर अहंकार है, और दंडवत प्रणाम कौन करते हैं? वो लोग प्रणाम करते हैं जिन्होंने अहंकार को गला दिया है। वो सीखने को तैयार हैं, वो मुमुक्षु हैं। कहते हैं एक राजा ने अपने दरबार में बोला कि जैसे पानी में चुटकी भर नमक डाल दें तो पता नहीं चलता नमक कहाँ है, ऐसे ही परमात्मा सर्वव्यापी हैं, परंतु मैं कैसे पता करूं? कोई उपाय बताओ। अब सभी ने अपने अपने तर्क दिए, परंतु राजा सेटिस्फाइड नहीं हुआ। जब सब जा चुके थे तो उसके दरबार का जो गार्ड था उसने राजा से कहा, मैं कुछ बताऊं आपको? तो राजा हंसने लगा कि तू बताएगा ज्ञान की बात, तुझे तो खुद अपना पता नहीं। उसने कहा, एक बार सुन तो लीजिए। तो राजा ने कहा, ठीक है, मैं सुनता हूँ, क्या करना पड़ेगा? तो गार्ड ने कहा कि एक काम कीजिए, आपको ज्ञान चाहिए और मैं ज्ञान दे रहा हूँ, तो सबसे पहले अपने राज सिंहासन से उतरिए।
तो राजा राज सिंहासन से उतरा और जैसे ही उतरा तो उस गार्ड ने कहा, अब मैं यहाँ बैठूंगा क्योंकि मैं आपको ज्ञान का उपदेश दे रहा हूँ। राजा ने आसपास देखा, कोई था नहीं, तो उसने सोचा चलो ये खेल भी खेल के देखते हैं। उसने गार्ड को बोला, ठीक है बैठ जाओ। अब राजा को उस गार्ड ने कहा कि अब मुझे दंडवत प्रणाम करो क्योंकि मैं तुम्हें ज्ञान देने वाला हूँ। अब राजा ने उसकी बात मान ली। जैसे ही दंडवत प्रणाम किया तो एक अद्भुत अनुभूति उसको हुई। ऐसा लगा कि इतने समय से अकड़कर बैठा था अहंकार में, अब इतनी विनम्रता और इतना हृदय को करुणा और प्रेम का भाव लग रहा है, मन कर रहा है कुछ देर ऐसे ही मैं दंडवत प्रणाम करता रहूं। तो जैसे ही उठकर बैठा तो उस गार्ड ने कहा कि परमात्मा वह हैं जो एक क्षण के अंदर किसी राजा को भिखारी बना सकते हैं और भिखारी को राजा बना सकते हैं। तो वह राजा मुस्कुराया और उसको समझ आया कि परमात्मा की शक्ति कितनी बड़ी है। उसने जो विनम्रता का अभ्यास उस गार्ड के साथ किया, जो दंडवत प्रणाम किया, उसके बाद उसके हृदय में प्रेम की तरंगे बहने लगी। तो शिष्य वही जो अहंकार में नहीं खड़ा होता बल्कि ह्यूमिलिटी, विनम्रता के भाव में रहता है। अब तीन घड़े पड़े हों, एक घड़ा टूटा हुआ, दूसरा उल्टा और तीसरा सीधा, तो आप समझिए किसमें जल जाएगा। पानी प्रवेश करेगा, जल प्रवेश करेगा उस घड़े में जो सीधा है। तो पात्र को सीधा करना है तो उसके लिए झुकना सीखिए। अपने गुरु को आदर दीजिए, क्योंकि गुरु को आदर दिए बिना आप ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकते। जिनसे ज्ञान मिलना है उन्हें प्रणाम करें, दंडवत प्रणाम करें। आजकल तो पैर छूना भी फॉर्मेलिटी हो गया है, बस फॉर्मेलिटी में लोग छू लेते हैं परंतु हृदय से नहीं। जहाँ जाकर आपका सिर अपने आप झुक जाए, मन करे बस यहीं रुक जाएं, वह गुरु का द्वार होता है, वही सदगुरु का धाम होता है। तो ऐसे धाम में जब आप जाते हैं तो अपने आप ही श्रद्धा का उदय होगा।
इसका भी एक साइंटिफिक प्रोसेस मानते हैं कि जब आप गुरु के चरणों को स्पर्श करते हैं, सर रखते हैं, तो गुरु जुड़े हैं परमात्मा की शक्ति से, तो वो शक्ति गुरु में प्रवाहित है, विद्युत प्रवाहित है। और आप जब स्पर्श करते हैं चरणों को तो एक सर्कल पूरा हो जाता है और ऊर्जा आपके शरीर में प्रवेश करती है। इसलिए प्रणाम करना चाहिए। यहाँ बोला गया है सेवा करो तभी उपदेश मिलेंगे। जब हम ऐसी चीज़ पाना चाहते हैं जिसके लिए ज़िंदगी है हमारी, जो अंतिम लक्ष्य है परमात्मा, जब उसके लिए हम जी रहे हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं अपने गुरुदेव से, तो कुछ तो सेवा करेंगे। बड़ा ही अशोभन लगता है कि हम मांग रहे हैं लेकिन बदले में कुछ नहीं कर पा रहे। तो जो भक्त है वह सेवा करता है, सेवा का मौका भी मिल गया, बहुत बड़ी बात। गुरु से पूछते भी नहीं कि कहीं कष्ट ना हो, खुद गुरु जब पूछेंगे कि बेटा कुछ पूछना है तब प्रश्न करेंगे। ऐसा भाव, ऐसी निर्मलता, ऐसी सहजता यदि जिंदगी में आई है तो समझिए आप शिष्य होने के लायक हैं। ऐसा व्यक्ति फिर प्रश्न नहीं पूछता, गुरु ही उसके पास आते हैं कि बेटा प्रश्न कर। कई बार सालों साल लोग सेवा करते थे और फिर एक दिन गुरु कहते थे कि तुम्हें कुछ पूछना है, क्योंकि देख लेते थे कि अब पात्र इसका ठीक है, सीधा है, अब धैर्य आ गया है, अब ये बात को मानेगा। अभी तक बात नहीं मानता, जो कहते उसमें किंतु परंतु लगाता, अब जो कह देंगे मान लेगा। तो गुरु भी बादल की तरह बरसने लगते हैं उस व्यक्ति के ऊपर और वह व्यक्ति धन्य हो जाता है, सौभाग्य मिल जाता है। बड़े ही अद्भुत लोग रहे जिन्होंने गुरु की सेवा की और गुरु के चरणों में रह के अमृत को पाया। परंतु यदि आप इसे कपट से करते हैं तो कुछ नहीं मिलेगा। निष्कपट होना चाहिए। यदि दस साल के बाद भी गुरु कह दें कि जाओ यहाँ से, तो शिष्य यह ना बोले कि धोखा हो रहा है, मैंने इतनी सेवा की, मेरे प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया जा रहा। उस समय विनम्रता के भाव में आना है। हम पात्र होंगे तो उत्तर मिलेगा और हम पात्र नहीं तो उत्तर कभी भी नहीं मिल सकता। तो ऐसा निष्कपट मन जो परमात्मा की राह पर चलता है उसी को ज्ञान की प्राप्ति होती है। कहते हैं ज्ञानिनः तत्वदर्शिनः, यानी ऐसे गुरु जिन्हें तत्व का ज्ञान है और जिन्हें शास्त्रों का ज्ञान है उनके पास जाइए।
गुरु में दो विशेषताएं होनी चाहिए, एक तो शास्त्रों का ज्ञान, शास्त्रज्ञ हो, शास्त्रों की नॉलेज हो, और दूसरा ब्रह्मनिष्ठ, परमात्मा की अनुभूति हो, परमात्मा का अनुभव जरूर चाहिए। परमात्मा की सत्ता में, उस सत्य में, उस आनंद में जिसकी दृढ़ स्थिति है, दृढ़ निष्ठा है, वही ब्रह्मनिष्ठ है। तो शास्त्रों की जानकारी हो और सत्य की प्रतीति हो, और उस प्रतीति को जिसने दृढ़ कर लिया, जो निष्ठावान होकर जीवन जीता है, वही सदगुरु कहलाता है। तो ऐसे गुरु के सम्मुख जब साधक जाते हैं तो बड़े ही आदर भाव के साथ दंडवत प्रणाम करते हुए, सेवा करते हुए, फिर जब गुरु आज्ञा करते हैं तब प्रश्न करते हैं, और ऐसे साधकों के प्रश्न के उत्तर उन्हें अवश्य प्राप्त होते हैं।